Bikram trauma center को कवर करने अभी हम विक्रम आए थे और जब हम वहाँ वीडियो बना रहे थे तो एक और जगह के बारे में जानकारी मिली। जगह का नाम डाक बंगला। सोसल मीडिया पे हमने भी बहुत सुना था कि डाक बंगला का जो है स्थिति ठीक नहीं है, वहाँ जो है गंदगी है, ये है वो है, आ, लेकिन कभी आके यहाँ पे देखा नहीं था और इसके बारे में जानकारी नहीं थी मुझे कि आखिर डाक बंगला का उद्देश्य क्या था, कब बना था और क्यों बनाया गया था, अभी इसका जो है कैसे उपयोग किया जा सकता है। इन्हीं सब सवालों के जवाब के लिए हम यहाँ आए और यहाँ हमने देखा कि कैसा डाक बंगला है। पहले आपको भी दिखा दें, उसके बाद फिर बातचीत करेंगे और जानेंगे कि ये डाक बंगला कब बना था और क्यों बना था। आ, लगभग में खंडहर हो चुकी है ये भवन और अंदर हम चाहेंगे कि एक बार आ जाएं, केवल जो है आ, गंदगी आपको दिखेगी, बहुत आगे हम नहीं जाएंगे क्योंकि आगे कुछ भी हो सकता है, क्योंकि बहुत जंगल है। और <clears throat> दो तीन कमरे इसमें हमें दिखे, एक और कमरा इधर है। ये पहले ये कमरा बंद है, इसको हम अंदर से आप लोगों को नहीं दिखा सकते हैं। बाकी जो है थोड़ा बहुत जो मुझे जानकारी मिली है वो हम बता देते हैं आप लोगों को। एक और व्यक्ति जो साथ में है, इनसे भी कुछ जानकारी लेंगे, क्योंकि इन्होंने इस जगह के बारे में या इस तरह के जगह के बारे में काफ़ी कुछ जो है रिसर्च किया है और पढ़ा है। तो सर सबसे पहले तो अपना परिचय दे दीजिए दर्शकों को।
मैं मृगेंद्र कुमार हूँ, मैं चेसी का निवासी हूँ, विक्रम विधानसभा से। जी जी।
तो इस जगह का जब अभी चर्चा हुआ ऑफ कैमरा, तो आपने बताया जगह के बारे में कि कब निर्माण हुआ था, क्या कुछ उपयोगिता थी। हम चाहेंगे कि दर्शकों को भी आप बताएं कि आखिर ये जगह बना क्यों था, किसने बनाया था और इसकी क्या उपयोगिता थी उस वक्त।
देखिए, कब बना था निर्माण का तो नहीं पता, लेकिन इन जगहों के जहाँ भी जो लॉक होते थे नहरों के लिए, तो अंग्रेज़ के ज़माने में क्या ट्रांसपोर्टेशन होता था नावों से, तो एक लॉक से बीच के, एक लॉक से दूसरे लॉक तक सामान आता था, फिर उसमें पानी ऊंचा करके नाव को तैरने लायक बनाते थे, फिर वहाँ पे सामान उतरता था और उतरने के बाद दूसरे तरफ में पानी छोड़ी जाती थी और वहाँ पे नाव पे इधर से उतार के उस पर लादते थे।
मतलब दो नाव होती थी नहर में, एक तरफ से आया, वहाँ लॉक है, वहीं पे सामान उतरा।
हाँ, हर एक हर एक जी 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 जी
सामान उतरने के दौरान जो समय लगा उस समय में जो है
जी उस समय जो अधिकारी लोग थे वो यहाँ पे रुकते थे। एक प्रशासनिक ठहराव कह सकते हैं के लिए एक जगह थी, प्रशासनिक लोगों के ठहराव के लिए एक जगह थी, या नाव से रिलेटेड जो मजदूर थे उनके रुकने के लिए, रिफ्रेशमेंट के लिए एक जगह बनाई जाती थी। ये उस समय इस्तेमाल का था अंग्रेज़ों के समय। उसके बाद जब गए तो इसका जैसे कुछ कोई भी सरकारी कामों के लिए लोग यूज करने लगे, कुछ दिनों तक हो सकता है आके लोग रुकते होंगे, उसी जानकारी तो नहीं है। लेकिन अब पूरी तरीके से आज के डेट में आपका नौबतपुर में भी लॉक जो है, नौबतपुर लॉक, वहाँ भी डाक बंगला है, यहाँ भी डाक बंगला है, ज़मीनें काफ़ी हैं दोनों जगह और पूरी तरीके से अबंडन है। किसी के आप देख लीजिए, ये बाउंड्री वाल जो है वो भी गिरा हुआ है।
सारी बिल्डिंग की स्थिति आपने देखा ही दी। अब इतना बड़ा जगह विक्रम बाज़ार में होते हुए विक्रम पूरी तरीके से जाम रहता है, गाड़ी लगाने का पार्किंग का जगह नहीं है। सौंदर्य इस जगह का इस्तेमाल एक हज़ार कामों के लिए हम कर सकते हैं। जैसे
उपयोगिता पे आएंगे, पहले हम चाहेंगे कि सुमित भैया एक बार दिखा दें कि आखिर कितना जगह यहाँ पे है, तो दर्शक भी देखें और जो सिस्टम में बैठे लोग हैं वो भी देखें, जो यहाँ के जनप्रतिनिधि हैं वो भी देखें और इस जगह का उपयोग जो है किन कामों में किया जा सकता है ये सोचें, इस भवन का उपयोग किन जो है किस कार्य में किया जा सकता है वो सोचें। अब हम आएंगे कि आखिर क्या कुछ किया जा सकता है इस जगह का।
देखिए, बहुत बड़ा बाज़ार है नौबतपुर और विक्रम। एक तो कि जैसे अगर आप विक्रम का हाल देखें तो बहुत सकड़ी सकड़ी चीज़ें हैं और वहाँ पे गाड़ी कहीं भी लगा हुआ है। एक तो कि चूँकि विक्रम बाज़ार में मुख्य जगह पे ये है, यहाँ पे आप एक पार्किंग स्पेस बनवा सकते हैं। अगर विक्रम के सौंदर्यीकरण की बात करते हैं, जिस पर किसी का कोई लेना देना नहीं है, जितने भी प्रतिनिधि आते हैं अपना चले जाते हैं, बात करेंगे, पर सौंदर्यीकरण करना है तो सबसे पहले जो जगहों को आप गाड़ी से मुक्त कीजिए। एक यहाँ पे आप पार्किंग स्पेस बना दीजिए, एक यहाँ पे आप पार्क बना दीजिए, जहाँ पे जो यहाँ के लोग हैं उनको भी समझ में आए कि ज़िंदगी जो पटना में पहले, पहले पार्क नहीं था, अब बना है तो कई सारे बच्चों के लिए वेन्यूज़ खुले हैं, वहाँ जाके बच्चे खेलते हैं और उनको जीवन शैली उनकी सुधरती है। और भी कई सारे इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत
ये हमने भी अभी जो है एक आर्टिकल पढ़ा जिसमें जानकारी मिली कि इस जगह का उपयोग जो है अंग्रेज के जाने के बाद कुछ जो नेता थे, जैसे बड़े-बड़े नेता भी जो थे, चाहे गाँधी जी का नाम ले लें या फिर नेहरू जी का नाम ले लें, वो जब आते थे इस जगह पे तो यहीं पे बैठ के उनकी बैठक होती थी। तो मुझे लगता है कि एक विरासत के तौर पे भी इस भवन का जो है सौंदर्यीकरण करके और इस जगह को पार्क के रूप में अगर डेवलप कर दिया जाए तो थोड़ा बहुत तो रेवेन्यू आ ही जाएगा।
बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे लोकल लेवल पे अगर छोटा सा हम इसका एक स्पेस, जो यहाँ पे बहुत सारे अनसंग हीरोज़ रहे हैं, जो फ्रीडम फाइट किए हैं, शहीद स्मारक भी है, हम एक म्यूज़ियम बना सकते हैं अपने अपने जो अनसंग हीरोज़ हैं, जो हमारे हैं, हमको उन पे प्राइड होना चाहिए, उनका हम एक म्यूज़ियम बना सकते हैं। चाहे यहाँ के जितने भी यादगार चीज़ें हैं हम उस म्यूज़ियम में समेट सकते हैं। क्या है कि आपको अगर प्रेम है, अगर हम हम कोई अगर नेता है, अगर वो उसको इस इस जगह से प्रेम है और इसकी सांस्कृतिक और ऐतिहासिक विरासत को आगे ले जाना चाहता है, तब यहाँ पे वो चीज़ों का निर्माण हो सकता है। पर वैसा सोचने वाला प्रतिनिधि होना पड़ेगा, जो कि है नहीं कोई।
बिल्कुल। तो इस वीडियो को बनाने के पीछे का मकसद बस एक था कि इस जगह की ओर सिस्टम में बैठे लोगों को, चाहे वो पदाधिकारी हो जाए या फिर यहाँ के जनप्रतिनिधि हो जाए, उनका ध्यान आकृष्ट किया जाए, उनको यह जो है दिखाया जाए कि एक जगह, जगह का टुकड़ा है विक्रम में जिसकी उपयोगिता बहुत हो सकती है। अगर चाहे तो पार्किंग बनाया जा सकता है, पार्क बनाया जा सकता है, या फिर एक विरासत के तौर पे जो है इस जगह का सौंदर्यीकरण करके जो है एक अलग पहचान दिया जा सकता है इस जगह का। तो अब जाते जाते, मेरा नाम rakeshtiwary है और आप prayas news देख रहे थे। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Facebook पेज पे ये वीडियो देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर दीजिए।